दोस्तों, ये है राजकोट, जो गुजरात राज्य में स्थित है। यह एक ऐतिहासिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण शहर है। इसका इतिहास, संस्कृति और आधुनिक विकास इसे एक अनोखा स्थल बनाते हैं। इतिहास और पृष्ठभूमि। राजकोट का इतिहास सत्रहवीं सदी के प्रारंभ से जुड़ा हुआ है। ये शहर तत्कालीन राजकोट राज्य की राजधानी था और इसने ब्रिटिश राज के दौरान भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। राजकोट की स्थापना 1615 में कोल्हात नामक एक रियासत द्वारा की गई थी। इस समय से लेकर आज तक राजकोट ने कई ऐतिहासिक और सांस्कृतिक परिवर्तनों का सामना किया है। भौगोलिक स्थिति। राजकोट गुजरात के पश्चिमी भाग में स्थित है और सौराष्ट्र क्षेत्र का एक प्रमुख शहर है। ये शहर लगभग 300 किलोमीटर दूर सूरत और 200 किलोमीटर दूर अहमदाबाद के बीच स्थित है। इसकी भौगोलिक स्थिति इसे एक महत्वपूर्ण व्यापारिक और सांस्कृतिक केंद्र बनाती है। आर्थिक गतिविधियां। राजकोट एक प्रमुख औद्योगिक और व्यावसायिक केंद्र है। ये शहर खादी, वस्त्र उद्योग और इंजीनियरिंग उपकरणों के उत्पादन के लिए जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ पर कई छोटी और मध्यम आकार की उद्योगों की भी स्थापना हुई है, जो स्थानीय अर्थव्यवस्था को सशक्त बनाती है। राजकोट की व्यापारिक गतिविधियां न केवल स्थानीय स्तर पर बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी महत्वपूर्ण है। सांस्कृतिक और धार्मिक स्थल। राजकोट में कई सांस्कृतिक और धार्मिक स्थल हैं जो इसके विविध सांस्कृतिक धरोहर को दर्शाते हैं। एक कर्मधाम। यह एक प्रमुख जैन मंदिर है जो अपने स्थापत्य कला और धार्मिक महत्व के लिए प्रसिद्ध है। दो श्री स्वामीनारायण मंदिर। यह मंदिर राजकोट की धार्मिकता और सांस्कृतिक धरोहर को दर्शाता है। तीन गांधी समाधि। महात्मा गांधी की कर्मभूमि होने के नाते राजकोट में गांधी समाधि स्थित है, जो उनकी याद में बनाए गए स्मारक का प्रतीक है। शिक्षा और स्वास्थ्य। राजकोट में शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण विकास हुआ है। यहाँ पर कई प्रमुख स्कूल और कॉलेज हैं, जिनमें इंजीनियरिंग, चिकित्सा और अन्य पेशेवर पाठ्यक्रमों की शिक्षा दी जाती है। शहर के अस्पताल और स्वास्थ्य केंद्र आधुनिक चिकित्सा सुविधाओं से सुसज्जित हैं और यहाँ पर उच्च गुणवत्ता की स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान की जाती हैं। पर्यटन स्थल। राजकोट में पर्यटकों के लिए कई आकर्षक स्थल हैं। एक सरदार पटेल म्यूजियम। ये संग्रहालय सरदार पटेल की जीवनी और उनके योगदान को दर्शाता है। दो उकेर मांडवी। यह स्थान ऐतिहासिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है और पर्यटकों को एक अलग अनुभव प्रदान करता है। तीन बंसकुई मंदिर। यह मंदिर अपने अद्भुत वास्तुकला और धार्मिक महत्व के लिए जाना जाता है। स्थानीय संस्कृति और परंपरा। राजकोट की संस्कृति बहुत विविध है और यहाँ की लोक कला, संगीत और नृत्य इसकी विशेषता है। राजकोट के लोग अपनी सांस्कृतिक परंपराओं को गर्व से निभाते हैं। यहाँ की त्योहारों की धूमधाम और परंपराएं स्थानीय जीवन का अभिन्न हिस्सा है। भविष्य की दिशा। राजकोट तेजी से विकास की ओर बढ़ रहा है। नए औद्योगिक पार्क, शैक्षिक संस्थान और बुनियादी ढांचे के विकास ने इस शहर को एक आधुनिक और समृद्ध केंद्र बना दिया है। सरकारी और निजी क्षेत्रों में किए जा रहे प्रयासों से राजकोट के भविष्य में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने की संभावना है। निष्कर्ष। राजकोट एक ऐसा शहर है जो ऐतिहासिक महत्व, सांस्कृतिक धरोहर और आधुनिक विकास का अद्भुत मिश्रण प्रस्तुत करता है। इसका विविधता भरा सामाजिक और सांस्कृतिक परिदृश्य इसे एक अनूठा स्थान बनाता है।